So, hey, what's up public, कैसे हैं आप सभी, पता ने क्यों YouTube पे एक simple से topic पो इतना complicated क्यों बनाए जा रहा है, कि मतलब smartphone पे color grading वीडियो का, मतलब ऐसा ऐसा tutorial निकल के आरें, जैसे कि काईन मास्टर पे वो chroma की use करते है, या फिर कोई use करता है, वैस को, मतलब काफी सारे applications use करते है, और color grading तो एक्सपोर्ट में भी problem आने लगता, तो काफी सारा problem आप लोग को देखने को मिलेगा, लेकिन आज किस वीडियो में आप लोग को एक्दम, simple और the best application बताने वालों, color grading के लिए, और सबसे बड़ी बात में बता दू, यहसा कोई मतलब, modded APK वगेरा कुछ नहीं है, यह direct error बगेरा, कुछ भी नहीं है, मलोग क्योंकि play store पे तो काफी safe है, और सबसे simple, easy to use है, तो बस अगर आप color grading करना चाते हैं, next level अपने smartphone पे, तो वीडियो को पूरा end तक जरूर देखना, so let's get straight into the video, अब कैसे करना है यह तो मैं आप लोग को अभी बताऊंगा ही, लेकिन साथ साथ एक footage को color grade करके भी दिखाने वाला हूँ, अभी इस वीडियो में मैं आपको, तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि किस application हमें यह color grade करना है, simply आपको play store पे जाना है, एक second, और यहाँ पे simply आपको type करना है, coloro, यह वाला application आपको download कर लेना, coloro, link आपको description में मिल जाए play store पे यहाँ पे देखो plus वाला icon दिख रहा है, click कर लो, और simply आपको कोई भी import कर लेना, कोई project, चलो मैंने अभी just ऐसे record किया था, वो मैं आप लोग को दिखाता हूँ, जैसे आप import करेंगे यह play होने लेगा, आप उपर सिसको रोक सकते हैं, और एक frame चूज कर लिजिए कि जहाँ पे आपको edit करने, let's suppose कि मैं यह वाला frame यूज करता हूँ, मतलब इसे edit करने के लिए मैं यह वाला use कर लेता हूँ, जहाँ पे मैं इसको edit करूँगा थोरा बहुत, और simple क्या करना है, lightrooms आप लोग edit की होगे, same और इसाई feature आपको देखने को मिलेगा, नीचे आप जा देख सकते हैं, आपको सारा professional tools, सबसे बढ़ा HSL आपको यह देखने को बिलता है, इसको थोरा last में करते हैं, पहले आगे मैं आपको feature दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप सारपन भी कर सकते हैं, देख सकते हूँ, काफी सारा effect आपको पहले तो दिख जाता है, split toning जिस पे कि आप कर सकते हूँ, देखो, और सबसे बढ़ा tool curve आपको मिल ही रहा है, देख सकते हूँ, चलिए, HSL tool पे चलते हैं, और यहाँ से आप simply देख सकते हूँ, HSL tools से क्या कर सकते हैं, देख सकते हूँ, आप fully edit कर पाऊँगे, जैसा आप लोग लाइट रूम में करते हैं, हम लोग, same to same, जैसे आप edit कर पाऊँगा, आपको fully यहाँ पर जो preference आपको फूरा पूरा पूरा आपको छूट है, जैसे आपको edit करना है, कर सकते हूँ, पूरा color आप अच्छे से edit कर पाऊँगे, color rating कर पाऊँगे, side आपको crop का भी बटन देखने को मिलता है, जैसे आप यह स color, आसानी साब edit कर पाऊँगे, edit होने कवाद आप simply क्या कर सकतो, उपर यहाँ जो पले, इस पर export पर डाल दोगे, export यह आसानी से complete हो जाएगा, देख सकते है, exporting start हो चुका है, कोई problem नहीं है, export होने कवाद simple आपके gallery में save हो जाने वाला है, export होने कवाद आप simply से use कर सकते हो, काफी simply, simple तरीकी से जैसे आप लोग videos को use करते हो, जहाँ पर आपको upload करना कर सकते हो, काफी easy to use application, आप आसानी से download कर सकते हो, link description आपको देखने को मिल जाएगी, और मैं इससे मना बता है, इतना simple सा topic है, लेकिन फिर भी इस पर काफी जादा, मतलब, views के चकर में आपको किछ भी बताया जा रहा है, तो इस जनीन वीडियो को बनाने के लिए एक लाइक तो आपका एक लाइक तो बनता है, तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चल पर चल को subscribe कर सकते हो, and thanks both